Welcome students and friends. आज एक बड़ी अपडेट है ये BTSC पर, और काफ़ी छात्रों का या मेरे अपने साथियों का कॉल था कि अब 6 अगस्त को क्या होना है उस पर भी आप अपडेट दें, क्या स्थिति है उस पर भी बताएँ। बहुत लोग का प्रश्न था कि अभी तक के क्या एक्सपेंडिचर है, क्या कुछ खर्च है, क्या कुछ सहयोग है, उस पर भी बताएँ। सारी चीज़ों को आज एक एक करके हम क्लियर कर लेंगे। ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए महत्वपूर्ण है कि जो भी बेरोजगार बैठे पड़े लोग हैं उनके जीवन का दशा और दिशा बदलने जा रहा है। और अनुभव राज शुरू से चाहे जितना आप इन्हें उपहास करें, उपेक्षित करें, केवल सच बोला है, आज भी सच बोलेगा और सच से हमेशा आईना दिखाने का काम करेंगे, सच पर पर्दा उठाने का काम करेंगे। तो जान लेना आपके लिए ज़रूरत है कि भविष्य हमारा कहाँ जाने वाला है, क्या होगा। LRC की जो मामला था, LRC के जो इशू था, ट्रेनिंग चल रहा है, ज्वाइन भी लोग कर लिए, वर्क स्टार्ट भी हो गया है, पढ़ भी रहे हैं लोग, पढ़ा भी रहे हैं, सारा चीज़। लेकिन ये एक बहुत बड़ा चीज़ है जो BTSC आपकी भाग्य का दशा और दिशा पूरे जीवन का चेंज होने वाला है। बड़ी रिक्रूटमेंट यहाँ है, परमानेंट जॉब है, जूनियर इंजीनियर का पद है और पिछले लगातार 2011 के बाद बिहार में एक भी परमानेंट जेई की रिक्रूटमेंट नहीं होने दिया गया। कौन लोग कैसे, उस सारी चीज़ों को चर्चा करेंगे। लेकिन सारी बातों को देखने से पहले हम जो भी हमारे लाइव सेशन में आज जुड़ रहे हैं, और शनि गुड इवनिंग, और रोशन थैंक यू, और एस रॉय गुड इवनिंग। तो आज की बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि क्लास इसी कारण सस्पेंड करके लगा कि इन चीज़ों पर बहुत ज़्यादा डिमांड था और बहुत ज़्यादा अपडेट्स की ज़रूरत था लोगों का। तो आप हेडिंग देख रहे हैं BTSC अब तक क्या हुआ और आयोग आगे क्या होगा। 6 अगस्त 2024 की है एससी में सुनवाई। अब तक की जो कहानी है 2019 में परमानेंट विज्ञापन तिरसठ सौ उनासी पद के लिए विज्ञापित किया गया, जो कि चयन प्रक्रिया था मार्क्स आधारित, सर्टिफिकेट दिखाओ नौकरी पाओ। मेरी कोशिश 2015 से ही लगातार पहली बार जब अंक आधारित नियमावली बनी, कंटिन्यू मैं इसके विरोध में था, हूं और आगे भी रहूंगा। कि मुझे इन चीज़ों को पता था कि जब मार्क्स दिखा करके नौकरी देने की स्थिति होगी, कोई भी कहीं से भी सर्टिफिकेट खरीद करके आएंगे और नौकरी को पाएंगे। और जब हम संघर्ष के दिनों में थे, हमारे अपने नौजवान साथियों का संगठन था, कोर कमेटी थी, सारे लोगों का, पीआरडी में बीच में एक बहाली आई, पीआरडी की बहाली में कुछ लोगों का हो गया, जिलावार फॉर्म भरना था, किसी का कहीं कम भी मार्क्स वाले को, किसी ज़्यादा भी, वहाँ हो गया। दूसरी रिक्रूटमेंट 2019 में पैरेलल BTSC के आया, LRC में Amin KANOONGO का डिप्लोमा होल्डर्स के लिए, उसमें भी लगभग मार्क्स बेसिस आधारित हो गया। तो हमारे जो संघर्षशील साथी थे उनका था कि सर इसमें भी संभावना बन रहा है, यदि जस्टिस होगा तो हो जाएगा, हमके ये परमानेंट जॉब है। और ये जो पॉइंट्स वाले लोग, संविदा वाले लोग जो संविदा पर काम कर रहे हैं, उनके द्वारा इसमें एप्लीकेशन नहीं दिया गया था, तो एक अलग है वो कहानी। तो जो नियमावली था उसके अकॉर्डिंग हमने स्पष्ट कह दिया था उस समय में ही जब विज्ञापन आया, कुछ लोगों ने मुझसे पूछा भी था कि सर कट ऑफ होने क्या होने के अंदाज हैं। हमने उस समय भी कहा था कि आप यूआर की कट ऑफ जो है 80 प्लस रहेगा, बीसी की कट ऑफ 80 के आसपास और ईबीसी का कट ऑफ 89 सॉरी 79 के आसपास और एससी की कट ऑफ लगभग लगभग 70 परसेंट के आसपास रहेगा, ईडब्ल्यूएस के कट ऑफ पैंसठ परसेंट के आसपास तक जाएगा। ये आप लोग का लगभग कट ऑफ था मेरा जो बनाया हुआ। लोगों ने मानने से इनकार कर दिया, बोला कि इम्पॉसिबल सर, 40 परसेंट रिजर्वेशन है और रिजर्वेशन के अकॉर्डिंग 40 परसेंट सीट तो बिहार के बच्चों से भरे जाना है। लेकिन मैंने उनको इन चीज़ों को भी उस समय कहा था कि पहले से जो कॉन्ट्रैक्ट पर काम कर रहे लोग हैं तो state board of technical education के बच्चे भी तो कॉन्ट्रैक्ट पर वहाँ हैं, जब उनकी प्रायोरिटी बेस पर यदि चॉइस के हिसाब से उनके अपनी विभाग नहीं मिलेगा तो वो 40 परसेंट की रिजर्वेशन को लेकर के अपनी चॉइस के विभाग को लेंगे, तो आपको यहाँ यूआर की सीट खाली रहेगी और आपकी सीट को क्लोज कर देंगे। उससे भी बड़ा क्या हुआ कि मास संख्या में इस विज्ञापन के साथ लोग जो है डिग्री खरीदना शुरू कर दिए। दोबारा जब फॉर्म भराया, दो बार जो है फॉर्म भराने के ऑप्शन मिला, एक बार तो जो पहली बार अप्रैल में ही क्लोज हो गया था फॉर्म भरने का, दोबारा जब फॉर्म भरने का ऑप्शन मिला तो 20 में लगभग जो है फरवरी मार्च में क्लोज हुआ था। तो दोबारा जो लोग मास संख्या में डिग्री खरीद करके लोगों ने फॉर्म को भर दिया आल जाल सर्टिफिकेट के साथ। सब खुश थे कि चलो हो गया। जब काउंसलिंग कराने की बारी आई तो काउंसलिंग में तो अढ़ाई गुना तीन गुना कॉल था, जितने सीट था उससे मैक्सिमम लोगों को कॉल हुआ तो फोर्टी परसेंट का भी मैं तीन गुना कॉल होगा। उसके अकॉर्डिंग मिनिमम मार्क्स वाले का इवन की बीसी की कट ऑफ जो है सबसे कम था ईबीसी के रिस्पेक्ट में भी काउंसलिंग में। और सभी लोग खुश हो गया कि देखिए सर आप ऐसा कह रहे थे, हम कह रहे भाई फाइनल जब मेरिट बनेगा, LRC में यही हुआ, LRC में भी फाइनल जब मेरिट बनेगा जितना लोग को सिलेक्ट होना है एक परसेंट लोग ही सिलेक्ट होंगे, एक गुना ही लोग सिलेक्ट होंगे। फाइनली सिलेक्शन लोगों का नहीं हुआ, तब बौखला गए। रिजल्ट जो है 2 अप्रैल 2022 को प्रकाशित किया जाता है और प्रकाशन के बाद लोग सारे पूरे बिहार के स्टूडेंट पागल हो गए और खोजने लगे अनुभव राज को कि अनुभव राज कहाँ है और अनुभव राज को लाया जाए।
हम इससे बाहर निकल चुके थे, अपनी दुनिया को शुरू कर चुके थे। इससे मोह माया भंग करके बच्चों को पढ़ाने का काम हमने शुरू कर दिया था। 2018 को 15 सितंबर 2018 को इंजीनियर्स डे के दिन हमारी कोचिंग संस्थान राजीव नगर में स्टार्ट हुई। हमने छोड़ दिया कि अब हमें कुछ नहीं करना है, बच्चों को पढ़ाना है, जिनको जहां जाना है जाएं, क्योंकि सारे बच्चे जो हमारे अपने करीब संघर्ष में थे, सबने कहा कि अब छोड़ दीजिए, हो जाएगी सबकी नौकरी। वापस उन्होंने मुझे बुलाया, वापस कॉल किया, मैं पहुंचा। 3 अप्रैल 2022 की वीडियो हमारी अपनी पर्सनल यूट्यूब चैनल है इंजीनियर अनुभव पर, आप देख सकेंगे। और उसमें एक एप्लीकेंट इस पद की योग्यता धारक अनुभव राज भी है, योग्यता रखता है। तो हमने भी फॉर्म भरा था, मेरी भी रिजल्ट नहीं हुई थी मार्क्स बेसिस के। हमने अपना रिजल्ट खोजना शुरू किया। 3 अप्रैल 2022 को विज्ञापन सॉरी रिजल्ट प्रकाशन के बाद हमने एक वीडियो बनाया था और सभी लोगों को आह्वान किया था, अनुभव राज की रिजल्ट नहीं हुई है, हम अपना रिजल्ट खोजने निकले हैं। हम अपने रिजल्ट खोजने के दौरान इनकी क्या होगा उसकी जिम्मेदारी हमारी नहीं है। हम किन्हीं से व्यक्तिगत नहीं लड़ रहे हैं, हम व्यवस्था में हुई गलती, व्यवस्था के द्वारा गलत व्यवस्था को अडॉप्ट किया गया सिस्टम के द्वारा, हम उसके खिलाफ लड़ना शुरू। बहुत लोगों को सहयोग और साथ मिला, बहुत लोगों को सहयोग और साथ मिला। सब लोगों ने विचार किया, कई बैठक हुई, दौर हुआ, कुम्हरार पार्क में भी मीटिंग हुई। कुम्हरार पार्क में पूरे बिहार से सारे जो हमें जानते थे लोग, सब लोग पहुंचे भी थे और उन्होंने आशा और विश्वास दिया कि आप आगे बढ़िए, हम आपकी लड़ाई में साथ हैं। हमने लड़ाई को प्रारंभ किया, आह्वान किया कि जितने तरह की त्रुटि है सभी त्रुटियों पर पटना उच्च न्यायालय में सबसे पहले तो वाद को दायर किया जाए, केस को दायर किया जाए, पहला काम। दूसरा काम जो हमें बैकएंड से करना होगा, हम निश्चित रूप से अपनी पूरी फोर्स लगा करके करेंगे और सिस्टम की ताकत नहीं है जबकि अनुभव राज फोर्स लगा देगा तो आप रिजल्ट को होल्ड करा लोगे, रिजल्ट को पब्लिश करा लोगे। 14 अप्रैल 2022, मुझे जहां तक याद है 14 अप्रैल 2022 बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पुण्यतिथि जन्मतिथि पर उस दिन से ही हमने लोगों से कंट्रीब्यूशन लेना शुरू किया सहयोग में लड़ाई के लिए, और लोगों ने आकर के देना भी शुरू। अब वो एक बड़ी घटनाक्रम था। 14, 15, 16, 17, 18, 18 तारीख 19 तारीख तक लोगों ने मुझे जो भी कंट्रीब्यूशन दिया, आज इसमें हम हिसाब अपडेट भी कर देंगे पूरी की पूरी। 19 तारीख के पटना उच्च न्यायालय एक आदेश जब पारित करता है और उस रिजल्ट को रद्द कर देता है जो 2 अप्रैल को प्रकाशित किया गया था आयोग के साइट से। 2 अप्रैल को जो प्रकाशित रिजल्ट था रद्द इसलिए पटना हाई कोर्ट ने कर दिया कि 40 परसेंट रिजर्वेशन चैलेंज था जो एसबीटी के बच्चे का नहीं था, सिर्फ गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज के बच्चों के लिए था। और जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन एसबीटी से एफिलिएटेड था उनके बच्चे कोर्ट में केस चैलेंज किए हुए थे। इस आधार पर कोर्ट ने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता, आर्टिकल 14 का हनन है और समानता के अधिकार का हनन है। एसबीटी ने गवर्नमेंट कॉलेज को सर्टिफिकेट दिया है तो एसबीटी ने प्राइवेट कॉलेज को भी सर्टिफिकेट दिया है, दोनों की मान बराबर होगा। एग्जामिनेशन कंडक्टिंग अथॉरिटी दोनों का सेम है, सर्टिफिकेट जारी करने वाली एजेंसी सेम है, इस बिनात पर आप अलग नहीं कर सकते हैं। और उस आधार पर पूरी रिजल्ट पब्लिश रिजल्ट को रद्द कर दिया गया और रिजल्ट खत्म हो गया। हम लोगों की प्रयास फोर्स थे 4 अप्रैल को ही, या सॉरी छह, चार अप्रैल, पांच, छह अप्रैल को आयोग ने अपने किए गलती पर सुधार के लिए रिजल्ट को होल्ड पर रख लिया था। प्रकाशित रिजल्ट में एक भी किसी व्यक्ति की ज्वाइनिंग नहीं कराई गई। रिजल्ट के जो रिजल्ट पब्लिश हुआ था उसमें किसी भी एक व्यक्ति की ज्वाइनिंग नहीं कराई गई। जब 19 अप्रैल को रिजल्ट रद्द हो गया, अब प्रक्रिया रिजल्ट संशोधन का है। कोर्ट ने जो डायरेक्शन दिया, कोर्ट का डायरेक्शन था कि नियमावली में परिवर्तन किया जाए, नियमावली में संशोधन किया जाए। एक, एक ही ऑर्डर हो गया। दूसरी एक सबसे बड़ी केस उस समय चल रहा था जिस केस में हम इंटरवेनर थे, इंटरवेनर बाद में बने जब पैसा आया, सहयोग मिला लोगों का। चौंतीस ग्यारह दो हजार बाईस यूजीसी वाले लोग नियमावली को चैलेंज किए हुए थे। माननीय उच्च न्यायालय पटना में माननीय जस्टिस पीवी भजंत्री साहब के कोर्ट ने उस केस में सरकार को चैलेंज करा और स्पष्ट निर्देश दिया, जो फाइनली चल के बाद में वो रद्द हुआ। तो उसमें भी आगे आएंगे, बहुत बड़ी कहानी, तो केस चल रहा था। अब हम लोगों ने कोशिश किया कि सारे लोगों का इच्छा था कि जो गलती हुई है, एरर हुआ है, उसे संशोधित करके रिजल्ट को पब्लिश कराया जाए। अपनी मैक्सिमम एफर्ट लगाया कि जो सिक्सटी फोर्टी का रेशियो जो था उसे सही से अनुपालन नहीं किया गया और विभागीय वरीयता के आधार पर सिक्सटी फोर्टी को भरा जाना उचित नहीं है। पहले मेरिट लिस्ट बना के प्रकाशित कर लिया जाए, कितने लोग सिलेक्ट हो रहे हैं, उसके बाद आप विभाग की वरीयता जिनकी जो चॉइस है विभाग आवंटन कर दीजिए। किसी प्रकार की कोई आपत्ति किन्हीं की नहीं होगा, जिनका मेरिट बनना होगा बन जाए, आप रिजल्ट को जारी करें। परंतु हमारी जो सूत्र था वो पता था कि उन्होंने कोई चेंजिंग करने की कोशिश नहीं किया। कुछ लोगों का जो वेरिफिकेशन होके आया था, चार सौ सत्तावन लोगों पर एफआईआर दर्ज करता है सचिवालय थाना पटना में।
और उन लोगों को बाहर करता है और रिजल्ट देने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। रिजल्ट देने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। तब तक जितने केस फाइल किए गए हमारे द्वारा उन सभी का एक एक राउंड का लगभग सुनवाई हो चुका था। विभाग को नोटिस जारी हो चुका था, आयोग को नोटिस कि इसमें आप जवाब देंगे, आप इसमें काउंटर फाइल करेंगे। उसके बाद केस की सुनवाई होनी ही थी। तब तक समय बीत करके पहुंच गया नवंबर, नवंबर खत्म होने जा रहा है। एक दिसंबर को बीटेक की मामला में बीटेक वाले भी केस फाइल किए हुए थे, उसमें भी मैं इंटरवेनर था। बीटेक वाले बंधु ने केस की हियरिंग एक दिसंबर का था और वहां से खेल शुरू होता है। उससे पहले अट्ठाईस या पच्चीस नवंबर जहां तक डेट है मुझे, आयोग द्वारा एक पत्र निकाला जाता है कि पुलिस बल, डंडा बल व जो भी प्रकार के रिजल्ट के बाद जो वायलेशन होगा स्थिति को नियंत्रण करने के लिए आप पुलिस सशस्त्र बल को आयोग के चारों तरफ भारी संख्या में तैनात कर देंगे। एक दो दिन नहीं, पंद्रह दिन, महीना दिन तक के लिए व्यवस्था। जब मैंने इस चिट्ठी को देखा, सारे बिहार में जितने हमारे साथ संघर्ष कर रहे थे लोग थे, उन्होंने कह दिया कि सर अब कुछ नहीं होगा, ये रिजल्ट पब्लिश करेगा और ज्वाइन करा देगा, ज्वाइन करा देगा तो हमारे पास कोई विकल्प नहीं होगा। तब हमने पूरी प्लान को चेंज करके और एक दिसंबर को कोशिश था किसी तरह कोई भी केस यदि सबसे पहला कोई केस होगा उसमें सुनवाई हो तो स्टे लगे, और पहला केस था बीटी बीटेक की मामले का, और उस केस में संजोग ऐसा बना स्वतः स्टे लगा, स्टे लगा, स्टे लगने के बाद सारे लोग तिल मिला गए। तब तक पीबी भजंत्री के केस की सुनवाई में कई बार सरकार की नोटिस हो चुका था और सरकार आर्गुमेंट किया, लेकिन सरकार की दलील को एक नहीं सुना गया और प्रक्रिया जारी हो गई। कोशिश जारी था। हमारे स्तर से भी सरकार लेवल पर हर एक बड़े पदाधिकारी से लेकर के मंत्री से लेकर सारे जगह अपनी फरियाद को रख करके सारी चीजों को मैंने करेक्ट एंड दुरुस्त किया और बताया कि ये चीजें कभी संभव नहीं हो सकता है और मार्क्स बेसिस बहाली वर्तमान दौर में ये पॉसिबल संभव नहीं है, जहां की पाँच हजार, दस हजार, बीस हजार, पचास हजार में रास्ते चलते जेरॉक्स दुकान जैसे दुकानों से सर्टिफिकेट बिक रहे हैं लोग खरीद करके, जिनके पास योग्यता नहीं है, नॉलेज नहीं है, ज्ञान नहीं है, आप ऐसे लोगों को बहाल कर लेंगे इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में तो पुल पुलिया नदी नाला का क्या होगा। आज वर्तमान उदाहरण आपके सामने पूरे प्रदेश में है, जो आप देख रहे हैं कि पुल पुलिया नदी नाला का क्या स्थिति है और डेली पुल टूट रहा है, डेली बांध टूट रहा है। माननीय मंत्री का स्टेटमेंट था पुल को जो है चूहा बांध को खा गया, तो इससे दुर्भाग्य बिहार के और क्या हो सकता है। हमने हमेशा अपनी रक्षा, प्रदेश की रक्षा, देश की रक्षा, अपने नौजवानों की रक्षा के लिए जितनी सूझबूझ था लगातार हमने कोशिश किया कि नहीं, मैं जितना जानता हूं, मैं जागरूक हूं, मेरी कोशिश होगा, व्यक्तिगत स्वार्थों से ऊपर उठ करके हमारी कोशिश था कि नहीं सत्य के लिए लड़ेंगे और इनसे टकराएंगे। जो लोग इस तरह की मंशा पाल रखे थे उनको हताशा हाथ लगा और चैलेंज ठोक करके मैंने कहा एक दिसंबर के बाद कहानी अब अनुभव राज की शुरू होता है। और नई नियमावली रिटर्न एग्जाम का गठन कराया और गठन कराने के बाद नियमावली को बनवाया। बहुत मेहनत लगा हमें और बहुत सारा फोर्स, जो कि बहुत चीजें ऐसा है कि उसकी हम चर्चा यहाँ नहीं कर सकते। सो नियमावली जब बन के मेरी रेडी हुई सात मार्च, मुझे यहां तक याद है सात मार्च माने अगजा का दिन था दो हज़ार तेईस। और इस उससे पहले की घटनाक्रम होता है कि बजंत्री साहब के कोर्ट से एक आदेश निर्गत होता है कि आप इसमें निर्णय नहीं लें तो हम निर्णय लेंगे। तब तक हमारी प्रयास था सरकार से सारी बातें सारी चीज को रखने के बाद सरकार को मैंने जो भी कन्विंस करना था हमने किया। कई बड़े पदाधिकारी, अपर मुख्य सचिव, चीफ सेक्रेटरी तक चीजों को समझ चुके थे कि अनुभव राज की जो दलील है, बातें हैं, वो सत्य है और हमें तुरंत एक्शन लेना चाहिए। सभी कार्मिक विभाग, सॉरी कार्य विभाग के बड़े पदाधिकारी, अपर मुख्य सचिव लेवल की बैठक होता है और BTSC की रिक्विजिशन को वापस ले लिया जाता है। विज्ञापन रद्द, पूरी बहाली जो भेजी गई थी आयोग में वापस। और मेरी पहली सफलता थी, क्योंकि हमारे नौजवान साथियों ने कुम्हरार पार्क में यह आश्वासन दिया था कि अनुभव राज यदि रिजल्ट में संशोधन नहीं होगा तो मैं तुम्हें पावर देता हूं, विज्ञापन पूरी रद्द होनी चाहिए और जब विज्ञापन रद्द होगा सबके लिए एग्जाम हो, हम भी अपना एग्जाम देंगे, हम तैयारी करेंगे। तमाम नौजवान साथियों को इस चीज को पुनः हम याद दिला देना चाहते हैं, आपके अधिकार, आपकी पावर दोनों आपने दिया, हमने उसको पुरजोर से कोशिश करके उसे इंप्लीमेंट करने का भी काम किया। दूसरा, विज्ञापन तो रद्द हो गई, उसके बाद हमारी नियमावली पारित नहीं हुआ था। अगजा के दिन, कल से छुट्टी जाना है, दो तीन चार दिन का छुट्टी था, मैंने अपनी पूरी एफर्ट लगा करके सिंगल उस दिन का नियमावली पारित करवाया था। सिंगल और भी मामला दो तीन विभाग का था, लेकिन नियमावली से संबंधित सिर्फ और सिर्फ सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा जूनियर इंजीनियर का नियमावली था, जबकि शिक्षक नियुक्ति नियमावली तीन बार चार बार कैबिनेट से वापस लौट गया था, लेकिन सिंगल नियमावली उस दिन पारित कराए और वो लागू कराते हुए तुरंत तत्परता के साथ बेदिन एक हफ्ता के अंदर होली के जस्ट बाद सारे विभाग से रिक्विजिशन मैंने भेज दिया था और अब तक खाली पड़े पदों को जोड़ते हुए मैंने भेजा था। लगभग सीटों की संख्या बढ़ करके आठ से नौ हजार हो गई थी, तिरसठ सौ उनासी से लगभग नौ हजार के आसपास सीटों की संख्या हो गई थी। तब तक जितने लोग पास आउट थे सारे लोग एलिजिबल होने जा रहे थे उस पद के लिए। हमने निस्वार्थ भाव से कभी भी बाइस्ड होकर के नहीं, ना जूनियर ना सीनियर, हमारी ये शुरू से सोच था कि अब तक जितने पास आउट व्यक्ति हैं, जो भी पद रिक्त हैं बिहार सरकार का, यदि अपॉर्चुनिटी मिलता है तो उसकी समान अवसर सबके लिए लागू होनी चाहिए, चाहे कोई भी सेशन हो।
जो कॉलेज में पढ़ रहे हैं उनके लिए तो नहीं सोच सकते, लेकिन जो पास आउट हो चुके हैं उनके लिए जरूर कोशिश करेंगे। इस सोच के साथ हमने इन चीजों को किया। हम चाहते तो पुरानी वैकेंसी उतना तिथि तक के वो नियम भी हैं तो बैकलॉग करके हम विज्ञापित करा सकते, लेकिन हमने कहा कि नहीं, सारी चीजें सर जब रिटर्न एग्जाम देना है, जिसको योग्यता होगा, हमारे अंदर दम होगा, क्वालिटी होगा, फड़िया लेंगे, कोई आपत्ति नहीं। हमारे जो संविदा वाले बंधु लोग थे, जो 2011 से लेकर के अभी तक कि हर विज्ञापन में हर जगह कोशिश रहा बेरोजगार जूनियर कभी भी रोजगार में नहीं आए, जब तक मैं अपने संविदा के पद पर हूं, मुझे परमानेंट नहीं हो जाए। चलिए, उनकी अपनी मंशा था, उस पर भी बहुत कुछ नहीं। नेक्स्ट, इसके बाद उन्होंने उनके द्वारा एक नया टीम तैयार होता है, उसमें जो सफल स्टूडेंट थे, सफल स्टूडेंट बेरोजगारों में कौन-कौन हुए थे ये जानना बहुत जरूरी है, नहीं तो आप नहीं समझ पाएंगे। दो कैटेगरी के स्टूडेंट नंबर ऑफ संख्या ज्यादा सफल हुए थे, एक ईडब्ल्यूएस का और दूसरा एससी कैटेगरी का। चौसठ सौ जो रिजल्ट दिया गया था तिरसठ सौ उनासी, उसमें दो कैटेगरी, एक ईडब्ल्यूएस के बच्चे और दूसरा नया नया ईडब्ल्यूएस मिला ही था, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट कम थे ईडब्ल्यूएस में, इतना थे लगभग सभी लोगों की सिलेक्शन हो गई, कुछ ही लोग छूटे थे जिनकी परसेंटेज बहुत कम था। और एससी के बच्चे, अब पूरे राज्य में इन लोगों को एक अलग दशा और दिशा दे दिया गया। तो अनुभव राज अकेला लड़ रहा था ये तिरसठ सौ उनासी व्यक्ति से। आज तक सभी लोगों ने बैकएंड से सहयोग दिया, खबर नहीं लिया, कभी पूछा नहीं क्या हो रहा है। और वो तिरसठ सौ उनासी लोगों ने हमारे खिलाफ जितनी भी साजिश था, उन्होंने जो करना था कर लिया। अब एक नहीं चलना है। उठ करके इन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया और 25 अप्रैल 2023 को माननीय सर्वोच्च न्यायालय में अपने तरीके से तर्क दे करके, माय लॉर्ड, हमें रिजल्ट पब्लिश करके और नियुक्ति प्रक्रिया जारी कर ज्वाइनिंग करा ली गई थी और वहां से सरकार ने विज्ञापन को रद्द कर दिया। ये नियम के खिलाफ है। कोर्ट तो एक पक्षीय चीजों को सुना, वहां तब तक ना हम गए थे ना सरकार के तरफ से लोग खड़ा थे। कोर्ट ने कहा कि अच्छा ठीक है, ऐसा है तो इसको तुरंत स्टे लगा दिया जाए और स्टेटस को की ऑर्डर दे दिया जाता है। अब स्टे लग गया, मामला निश्चिंत हो गया, सारी जो विज्ञापन निकलने जा रही थी, एक हफ्ता स्टे नहीं लगता तो विज्ञापन निकल चुका था, फॉर्म भराने की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाता, कम से कम उस समय फॉर्म भरा गया होता, लेकिन वो चीजें नहीं हो सका, कोई बात नहीं। अब नेक्स्ट, केस की हेयरिंग तारीख पर तारीख, केसों में अभी तक तीन से चार बार लोग या तो रिज्वाइंडर के नाम पर, वकील उपस्थित नहीं होने के नाम पर, जबकि मेरे द्वारा हर तिथि हर हेयरिंग में मजबूती से खड़ा रहा गया। पिछली तिथि जब बीता है, 24 मई शायद था, 24 मई या चौदह मई या ध्यान में नहीं एग्जैक्ट, उस तिथि में सरकार की वकील इसलिए अपियर नहीं हुआ जो कि दूसरे कोर्ट में सुनवाई कर रहे थे। तो एक प्रोविजन है, लॉ में एक प्रोविजन है कि यदि कोई एडवोकेट दूसरे कोर्ट में सुनवाई कर रहे हैं, उनके दौरान यदि उनकी केस आ जाता है तो भाई अगली तिथि दे दी जाएगी, नहीं तो टाइम उसी दिन का एक्सटेंड कर दिया जाएगा। वो जज साहब पर निर्भर करता है। जज साहब उस दिन रिटायर हो रहे थे, बोपन्ना साहब बहुत वेट भी किए लेकिन संजोग से नहीं पहुंच पाए और उसके कारण डेट एक्सटेंड हो गया। उसकी सुनवाई अब 6 अगस्त को होने जा रहा है। ये काफी मशक्कत मेहनत के बाद हमारी कोशिश था कि नहीं 6 अगस्त की सुनवाई हो। ये तो पूरी घटनाक्रम हो गया ओवरव्यू तो अभी तक इस रिक्रूटमेंट में हुआ है। अब इस पूरे प्रकरण में एक चीज बहुत वायरल हुआ, चंदा गैंग, अनुभव राज, चंदा के पैसे से इनकी फैमिली चलता है, इनका परिवार चलता है, चंदा पर जीवित रहते हैं, तरह तरह की बातें हमने सब चीज सुना और दरकिनार किया, क्योंकि हमारा जो लक्ष्य था हम वहां नहीं पहुंच पाते, लोगों से जब हम उलझ जाते, हमें ये सुनना नहीं था। कई संस्थान के लोग, कोई कोचिंग संस्थान वाले आकर के बहुत तरह की बात उन्होंने कहा, हमें उनकी एक रिप्लाई नहीं देनी थी, एक रिप्लाई नहीं देनी थी, तब तक नहीं देनी थी जब तक मैं अपने सिस्टम के हिसाब से, अपने तरीके से सिस्टम को तोड़ ना दूं, प्रहार ना कर दूं और सही ना कर दूं। कोई नहीं, अब एक एक करके जवाब दूंगा, एक एक करके जवाब दूंगा। बच्चों को मेरे खिलाफ जितनी भी तैयारी करना था, भड़काना था, उन्होंने कर लिया। अब एक भी नहीं चलेगा, समय बदल चुका है। तो प्यारे स्टूडेंट्स, ये घटनाक्रम था। अब एक क्वेश्चन बराबर आ रहा है कि लाखों में, करोड़ों में अनुभव राज को राशि प्राप्त हुआ, उसी से उनकी जीवन चल रही है। किसी ने कहा मुझे कि व्हाट्सएप ग्रुपों में फॉर्चूनर खरीदे हैं चंदे की पैसा से। मैंने एक क्लास में ही बच्चों को बताया था, मेरे पास अपनी एक मोटरसाइकिल है, मेरे फैमिली वाले के पास क्या है मुझे जानने की जरूरत नहीं, क्योंकि उनकी ऑन एबिलिटी, अपनी क्वालिटी से वो चल रहे हैं, यूज कर रहे हैं, उससे कोई मतलब नहीं। कहीं कोई जगह आपने कारोबार में देख लिया तो इसका यह मतलब नहीं कि मेरी है, वो वो उनकी है। मैंने आज मोटरसाइकिल के अलावा मेरे पास कुछ नहीं, और जो भी जीवन में अर्न किया है अपने ये कोचिंग संस्थान के माध्यम से, फैमिली से ज्यादा हम अपनी व्यवस्था को बदलने में आपके लिए खर्च किया है। और आज एक एक चीज उजागर कर दूंगा, एक एक पन्ने को खोल के रख दूंगा, एक एक पन्ने का। ना कोई नशा है हमारे अंदर, ना कोई गलत लत है हमारे अंदर। हमेशा मैं आपके अधिकार को समझा और लगा कि नहीं, गरीब को, कमजोर को कोई लड़ सकता है इस अत्याचारी से, अपराधियों से, जिनकी अपराधी सोच है, तो एक अनुभव राज है। यदि मेरे जैसा व्यक्ति चुप बैठ जाएगा तो हजारों परिवार की कत्ल एक साथ कर दिया जाएगा। तो आज हम पूरी एक एक चीज को परत द परत खोलेंगे और देखते जाएं कितनी राशि प्राप्त हुई है अनुभव राज को। पहले देख लेंगे हम लोग खर्च क्या क्या किए हैं। पहले एक्सपेंडिचर को देख लें हम कितना खर्च किए। BTSC प्रकरण में अब तक पटना में खर्च दो जगह खर्च हो रहा, पटना में एक दिल्ली में, दिल्ली सुप्रीम कोर्ट के मामले में रंजन कुमार गुड इवनिंग, और दूसरा पटना उच्च न्यायालय में या सरकार नियमावली बनाने में, सरकार से इंप्लीमेंटेशन कराने में, या जितनी भी तरह का सोर्सेस हैं वो सारे खर्च हैं। खर्च को पहले हम लोग देख लेंगे। एक केस हमने फाइल किया था सी डब्ल्यू जे सी सतासी तैतीस, केस नंबर है, वकील साहब भी हैं, पैसा मैंने दिया है और अकेले नहीं दिया है जाकर के, सारे लोग इसके साक्षीदर्शी और गवाह हैं। पहला केस सतासी तैतीस फर्स्ट केस था 2022 में हमने फाइल किया और एडवोकेट बाईवी गिरी को मैंने रखा था। इनसे हमारी बात थी दो केस की, इनसे हमारी बातें थी दो केस की, ठीक है। और एक केस में उनकी कॉस्ट है साढ़े पांच लाख रुपया, आप जाके पता कर लीजिएगा। कोई नहीं रंजन, देखते हैं इशू है नोटिफिकेशन का, हम कल इसको सॉर्ट कर पाएंगे, इसी कारण थोड़ा सा क्लास भी आज ड्रॉप किए। तो एक केस का साढ़े पांच लाख पूरा टेंडर, मतलब जितना हेयरिंग हो उससे मतलब नहीं, बाद कि हेयरिंग सिस्टम में तो बहुत कॉस्ट है, एक लाख बीस हजार पर हेयरिंग, तो लोग सकते नहीं है, तो हम लोग एक फिक्स्ड अमाउंट बात करके फिक्स कर लेते हैं। तो दो केस के लिए ग्यारह लाख रुपया इनको पेमेंट किया था, ये सिर्फ केस की सुनवाई का। लेकिन पिटिशनर बनने का जो कॉस्ट है पर पिटिशनर पांच सौ रुपए की दर से आपको देना है, जितना पिटिशनर बनने जाएंगे एक केस में। ऐसे केस स्थिति में इनको मैंने दो केस दिया, एक केस था जो फर्जीवाड़ा था उसके लिए, और दूसरा जो सिक्सटी फोर्टी का इंप्लीमेंटेशन नहीं किया गया था उसके लिए। लेकिन ये वैलिड लॉ नहीं मिलने के कारण इन्होंने कहा कि ये केस का आधार नहीं बनता है, उसने जो नियम लिखा है उसके अकॉर्डिंग सिक्सटी फोर्टी उन्होंने किया है, उसमें हम लोग कोई चेंजिंग नहीं कर सकते, इस पर मेरिट नहीं बनेगा। इसके एवज में उन्होंने पैसा रिटर्न कर भी दिया। तो हम इस पर अब आगे देखेंगे। ये ग्यारह लाख, ये ग्यारह लाख रुपया एक साथ बैग में कस करके, एक नहीं कम से कम सोलह उन्नीस सेशन के दस से बारह बच्चे हमारे साथ गए थे। सुमित आज Amin में भी हैं, प्रशांत हैं और कई के स्टूडेंट्स, विवेक वगैरह सारे लोग सामने मैंने पैसा पेमेंट किया सारे जाकर के, और उन लोगों ने बैठ के गिनवाया पैसा।
बैठ करके पैसा पेमेंट गिनवाया है, इसलिए मैं बहुत बोल्ड रहता हूं अंदर से। तो ग्यारह लाख रुपया यहां मैंने पेमेंट किया। दूसरा केस था सतहत्तर इकसठ जो 2022 में मिस्टर अभिनव श्रीवास्तव लड़ रहे थे, ये बीटेक वाले मामले पर, इसमें हम इंटरवेनर थे। ये बीटेक वाले मामले का केस था, इसमें हम इंटरवेनर थे। जब हम इसमें इंटरवेन कर दिए, साथ में ये संविदा वाले भी अपना आए कि इसके कारण हमारी बहाली ना फंस जाए, वो भी इंटरवेन कर दिए। और दो दो लोग, दोनों लोग पेमेंट करे तो हमने बोला कि आप पहले कह देते कि हम इंटरवेन करेंगे तो हम नहीं करेंगे, हमारा तो बेकार की पैसा जा रहा है ना, दोनों लोग पेमेंट कर रहे हैं, आप ही देख लिए होते। और दोनों अभिनव श्रीवास्तव को ही रखे थे। वहां आपको साढ़े तीन लाख रुपया यहाँ फिक्स अमाउंट है इनका, इसका जितना हेयरिंग हो उससे कोई मतलब नहीं। दूसरा मामला था एक यूजीसी फेक सर्टिफिकेट पर हमने चैलेंज करा था, ये अलग से हम ड्राफ्ट करवाए थे केस को, तब तक केस विड्रॉ ही हो गया, ये केस फाइल नहीं हो सका, लेकिन पेमेंट वकील को दिया जा चुका है। इसका भी साढ़े तीन लाख रुपया पेमेंट हमने करा, ये बीटेक वाले में साढ़े तीन लाख। तीसरा केस है सी डब्ल्यू जे सी सतहत्तर चौदह दो हजार तेईस में फिर बीटेक वाले, क्योंकि पीबी एजेंट्री के ऑर्डर से कई केसेस जो 2018 में मेरे द्वारा फाइल किया गया था सो और बहुत सारा जो सिमिलर मैटर था BTSC से, सारे इनफ्रैक्चुअस हो गया, सारे केस खारिज कर दिए गए एक लाइन में, क्योंकि सरकार ने पूरा नियमावली वापस कर ली, रिक्विजिशन वापस कर ली, तो सारे केस को आदेश से खत्म हो गया। तो दोबारा बीटेक वाले ने 2023 में केस फाइल किया, उसमें भी मैं इंटरवेनर हूं। मेरे अलावा कोई जो है जवाब देने कोर्ट में यहां नहीं पहुंचे, क्योंकि उनकी अपनी पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है। पर्सनल इंटरेस्ट जहां दिखता है वहां हाथ बटाते हैं, इसके कारण मेरा दिक्कत नहीं आज। आज भी देखते खड़ा होते तब हम जानते कि नहीं आप स्टूडेंट्स जूनियर के लिए कभी सोचते। और इस केस की सुनवाई पिछले 22 जुलाई को थी, अगली सुनवाई इस केस की 30 अगस्त को है, 30 अगस्त 2024 को है। इसकी भी पेमेंट हमने कर रखा है। पटना हाईकोर्ट में लीगल सपोर्ट के लिए, जब पटना हाईकोर्ट में आप केस लड़ते हैं तो बैकएंड से भी आपको बहुत सारा चीजें करना होता है। अनुभव राज ऐसे ही कोई केस को ठोक के नहीं जीत लेता है, ये बहुत तकनीकी किसी को हम बताते नहीं है कब कौन केस मेंशनिंग होगा, कब कौन केस में स्टे रहेगा, कौन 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 केस को कब आगे फॉरवर्ड करा लेना है, कब केस को सुनवाई से रोकना है, तो बहुत प्लानिंग्स होता है। उसके लिए अलग मिसलेनियस खर्च होते हैं, लीगल सपोर्ट्स होते हैं। तो वो हमने ढाई लाख रुपया पूरे प्रकरण में खर्च किया था, ये पूरे केस की कंट्रोलिंग एंड मॉनिटरिंग में। वो मेरा अपना अलग से होता है, अपना सोर्स अपना पैर भी होता है। बाद बाकी जो हमारे टीम में काम किए हैं बहुत लोग जानते हैं कि सर कैसे और क्या करते हैं।
उसके बाद सिक्सटी चालीस, साठ चालीस वाले केस की फ़ाइल नहीं होने पर बाईबी गिरी के द्वारा ये पैसा लौटा दिया गया। कितना लौटाया गया? ढाई लाख रुपया। साढ़े आठ लाख यहाँ खर्च हुआ पिटिशनर के कॉस्ट और वकील साहब की फ़ीस। लगभग इस केस में साढ़े छह सौ के अप्रॉक्स पिटिशनर हैं, साढ़े छह सौ के अप्रॉक्स पिटिशनर हैं, तो साढ़े आठ लाख केस का हो गया, ढाई लाख रुपया उन्होंने रिटर्न कर दिया है, मैंने माइनस भी कर दिया है, आप देख लें। तो टोटल खर्च माइनस करके टोटल खर्च यहाँ था सत्ताईस लाख पच्चीस हजार, ये टोटल जोड़ेंगे तो सत्ताईस लाख पच्चीस हजार रुपया आपकी इतना में खर्च हो चुका था। ढाई लाख इनको लौटाया तो लेस करके टोटल खर्च चौबीस लाख पचहत्तर हजार रुपया खर्च हो चुका था टोटल पटना में। उसके बाद नियमावली बनवाने और उसे लागू कराने में लगभग इलीगल तरीके से कह सकते हैं कि हमारी कोशिश, प्रयास, पैरवी, पहुंच की वजह से लगभग साढ़े पंद्रह लाख रुपया मैंने खर्च किया इसको इंप्लीमेंटेशन कराया जाए। पूरी ताकत और फोर्स मैंने लगाया था, अपनी व्यवस्था था हमारा, हमने कोशिश किया था चीजों को। तो ये बहुत सारा चीजें हैं। तो ये चीजें टोटल कॉस्ट जो है चालीस लाख पच्चीस हजार रुपया खर्च हो चुका था पटना में। टोटल खर्च चालीस लाख पच्चीस हजार रुपया हो चुका था पटना में। अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे सुप्रीम कोर्ट में BTSC के मामले पर अब तक का खर्च। अब तक के हेयरिंग में बारह लाख सड़सठ हजार रुपया खर्च हो चुका है। अब तक का हेयरिंग में बारह लाख सड़सठ हजार रुपया खर्च हो चुका है। रिजल्ट ढाक के तीन पात, कुछ नहीं, जीरो शून्य, पुनः बाई होने जा रहा है। सो अभी तक ये है, वकील साहब जो हमारी संसाधन था, पैसा था, उसके अकॉर्डिंग दिल्ली हाई कोर्ट के, सॉरी दिल्ली सुप्रीम कोर्ट के एक हमारे बहुत करीबी एओआर हैं अरविंद गुप्ता सर, वो हमारे केस को देख रहे हैं। उनको जो मिनिमम कॉस्ट हो सकता था, जो सामान, उनको मैंने पे किया। साथ में पटना हाई कोर्ट से जो अभिनव श्रीवास्तव हमारे केस देख रहे थे, क्योंकि हम सर से इतनी लगाव रहा है शुरू से, आज तक उन्होंने हमारे मामले में कहीं जुबा तक नहीं रोका। मैंने जहां कहा उन्होंने खड़ा होकर केस को लड़ा है। हमारे पास पैसा है या नहीं है इसकी चिंता उन्होंने नहीं करा, लेकिन जहां भी मैंने बोला कि सर आप केस को लड़िए, और हम उनको आजीवन सर की शुक्रगुजार हैं कि हमारे प्रति बहुत बहुत जो है ये रहते हैं। तो वकील साहब का बकाया यदि total case supreme court final होता है, इनके नेतृत्व में, इनके नेतृत्व में साढ़े पांच लाख रुपया देना है, जो कि हमने पैसा भी नहीं दिया है, क्योंकि हमारा कई केसेस अभी पटना हाई कोर्ट में चल रहा है, तो वहां तो फाइनल नहीं हुआ है, तो उनको लग रहा है कि एक चीजें क्लियर होगा तो हमें पैसा मिल जाएगा। आज तक पैसा सर का मैंने कहीं रोका भी नहीं।
ये पैसा अभी हमने सर को नहीं दिया है। टोटल अभी खर्च ऑन हैंड हमारे हाथों से बारह लाख सड़सठ हजार अभी तक हो चुका है। वहां डेट बाय डेट क्या चीज में खर्च है, कैसे खर्च है, वकील साहब को ले जाने, एरोप्लेन, दुनिया जहान, सारे खर्च मेंशन है। टोटल ठहरने से लेकर सारे चीजें, कोर्ट में खर्च, सारा चीज, एक एक चीज मैंने लिख के रखा है रजिस्टर में, टोटल चीजें मेंशन है। दूसरा, टोटल खर्च अठारह लाख सत्रह हजार होता है सुप्रीम कोर्ट का अभी तक का, यदि वकील साहब को हम पेमेंट कर देते हैं तो। नेक्स्ट, पटना में अब तक खर्च चालीस लाख पच्चीस हजार जो पीछे आपने देखा। दिल्ली में अब तक खर्च अठारह लाख सत्रह हजार जो आपने पीछे दे, यहां देखा आपने। टोटल खर्च अभी तक अंठावन लाख बयालीस हजार रुपया आपकी हो चुकी। टोटल खर्च अंठावन लाख बयालीस हजार रुपया हो चुकी टोटल के टोटल। अब अब इशू होता है कि इतना पैसा आया कहां से, प्रश्न तो ये बहुत महत्व, ये पचास लाख साठ लाख रुपया आया कहां से? एक सेकंड आप रुकेंगे, सॉरी, चल फाइल भी दिखाना जरूरी है आपको, फाइल छोड़ दिया था, फाइल लेकर। अब जो देखिएगा सहयोग राशि कुल प्राप्त चौदह अप्रैल, मैंने बताया जहां तक याद था मुझे, चौदह अप्रैल 2022 को चार लाख छप्पन हजार पांच सौ रुपया मुझे सहयोग प्राप्त हुआ था। पंद्रह अप्रैल 2022 को आठ लाख सतासी हजार पांच सौ रुपया प्राप्त हुआ था। सोलह अप्रैल 2022 को एक लाख उनहत्तर हजार रुपया मुझे प्राप्त हुआ था। सत्रह अप्रैल को सत्रह अप्रैल दो हज़ार को सात लाख सत्ताईस हजार मुझे प्राप्त हुआ था। अट्ठारह अप्रैल 2022 को तिरपन हजार नहीं पांच लाख चौंतीस हजार रुपया प्राप्त हुआ था। उन्नीस उन्नीस अप्रैल को दो लाख इकसठ हजार एक सौ रुपया प्राप्त हुआ था। सोलह उन्नीस सेशन से, ये बहुत महत्वपूर्ण है, सोलह उन्नीस सेशन के बच्चे मुझे बहुत कॉल किए थे और बहुत चीज बताए थे, मैं बता देना चाह रहा हूं। सोलह उन्नीस सेशन के बच्चों के द्वारा, ये मैंने इसको जान करके अलग रखा था क्योंकि बहुत इन बच्चों की बिहेवियर को हम समझ चुके थे कि इनकी कहानी क्या है और किस लेवल तक सोचते हैं, इनकी सोच क्या है, क्योंकि वो मेरे साथ सिस्टम में रहकर कभी काम नहीं किए थे और जब सिस्टम में आए तो संविदा वाले के शरण में आए और संविदा वाले की ज्ञान सीख करके आए।
फिर बुद्धि की ज्ञान, चाहे जो भी ज्ञान, जैसा भी ज्ञान, हम उस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहेंगे। हमारे द्वारा कोई शब्द गलत निकल गया हो तो फिर वापसी करते हुए माफी मांग लेते हैं। सोलह उन्नीस सेशन से प्राप्त चार लाख संतावन हजार रुपया है, चार लाख संतावन हजार रुपया। जितना इन्होंने राशि नहीं दिया उससे कई ज्यादा इनको पिटिशनर बना दी, जबकि ये बड़े सहयोग करने वाले बहुत साथी हमारे पिटिशनर छूट गए इनके लिए। उन्होंने कहा कि सर हमको पिटिशनर नहीं बनाइएगा तो क्या जाने हम लोगों को केसवा से बाहर कर दीजिएगा, विज्ञापनवा से बाहर कर दीजिएगा। हम क्या विश्वास आपके मन में है, मेरे मन में नहीं। मेरे नज़र में सभी जूनियर हमारे उतना ही प्यारे हैं जितना पहले वाले हैं, आज हैं और बाद में भी आपके आएंगे उतना ही। सारे एक ही समान हो गया हमारे नज़र में कि आपने जो सम्मान रिस्पेक्ट दिया है ना, हम एक तराजू पर तोलेंगे। दो जूनियर के बीच की झगड़ा में मेरी शुरू से सिद्धांत रहा है, मैं कभी नहीं आया हूं ना कभी आऊंगा, आजीवन। आप सरकार से लड़ने चलो, व्यवस्था से लड़ने चलो, सिस्टम से लड़ने चलो, मैं आऊंगा। लेकिन आपसी दो जूनियर के बीच की भावना, मैं किसके फेवर में खड़ा हूं, मुझे खुद से आप निर्णय करके बता देना कि मैं इनके फेवर में खड़ा हो जाऊं या इनके फेवर में खड़ा हो जाऊं। दोनों की मती मारी गई है, दोनों की विवेक नहीं है, तो आप वो उसमें कुछ नहीं बोल सकते। सोलह उन्नीस सेशन में चार लाख संतावन हजार रुपया इन्होंने दिया। मैकेनिकल ब्रांच पूरे बिहार से छियासी हजार रुपया प्राप्त हुआ। रोशन कुमार शायद अभी डीआरडीओ या भेलगेल सेल में कहीं हैं या इसरो में, इन्होंने छियासी हजार रुपया दिया था। ये टोटल जमा पूंजी 2022 में मुझे प्राप्त हुआ था। अब इसको देखेंगे कि टोटल राशि क्या होता है। टोटल प्राप्त राशि पैंतीस लाख अठारह हजार एक सौ रुपया। अब यहां एक बहुत बड़ा ट्रेजरी होता है। ट्रेजरी क्या होता है, जब पैसा ये आ रहा था ना, क्योंकि हम बहुत स्वतंत्र मन में रखे थे, ना मैंने अपना अकाउंट नंबर दिया था, ना अपना फोन गूगल पे, दुनिया जहां कुछ नहीं दिया था, कुछ नहीं। उस कुम्हरार पार्क में जो उपलब्ध व्यक्ति थे सबने कहा कि सर इनके पैसा से एटीएम से डेली का एक दो लाख रुपया निकल जाता है, आप इनका एटीएम अकाउंट दे दीजिए। हम उस व्यक्ति को उससे पहले कभी नहीं जानते। हो सकता है मेरे फेसबुक से जुड़ा हो, व्हाट्सएप से जुड़ा हो, कॉल से जुड़ा हो, उस व्यक्ति को कभी जीवन में मैंने उस दिन से पहले नहीं देखा। भगवान साक्षात है, मैं बाय गॉड बोल रहा हूं, उस व्यक्ति को उस दिन से पहले मैंने कभी नहीं देखा। और उस व्यक्ति के अकाउंट नंबर में, यूपीआई में, फोन पे में, गूगल पे में, क्योंकि उसके करेंट अकाउंट था तो विड्रॉइंग पावर ज़्यादा था, इसलिए मेरी नीयत स्वच्छ था। हमें लगा कि बच्चा सपोर्ट कर रहा है तो इनकी हैंड्स ले लेनी चाहिए। और इस बच्चे ने जो करा वो तीन जन्म नहीं भूलूंगा। और उसके बाद से मैंने लोगों से कभी भी जो भी एक रुपया राशि अपने अकाउंट में मैं लेता हूँ, तो पूरी अकाउंट के स्टेटमेंट मैं जारी करता हूँ। राजेश कुमार इनका नाम है, श्रीमान का नाम राजेश कुमार।
चौदह सत्रह सेशन के हैं ये बच्चे, दरभंगा पॉलिटेक्निक से पास आउट हैं चौदह सत्रह में, और पैसा लेकर के इन्होंने क्या क्या फरार कर लिया। एक लाख चौवन हजार रुपया विड्रॉ नहीं करने दिया और अपने बैंक में जा करके कह दिया कि पैसा हमारा एटीएम भुला गया है, आप पैसा निकालने की परमिशन को बंद कर दीजिए। पहले पैसा तो होल्ड कराया दो लाख रुपया उन्होंने, दो लाख चार पाँच हजार रुपया, दो लाख चार हजार, पुनः पचास हजार रुपया किसी तरह उन्होंने हमको भेजा, लेकिन एक लाख बहुत प्रेशर करने के बाद एक लाख चौवन हजार लेकर के फरार है। हम उनका तस्वीर भी थोड़ा चाहेंगे कि हम दिखाएं उनका। ये है श्रीमान की तस्वीर, आपके व्हाट्सएप फेसबुक पर मिल जाएंगे। तो मैं इस प्राप्त राशि में से एक लाख चौवन हजार भी इसलिए मैं बताया कि आप लोग जहां मिलेंगे, इनके बैच के हैं, दोस्त हैं, आप इनसे जरूर कह लीजिए कि आप कितना राशि लेके फरार हैं। अनुभव सर ने स्पष्ट बोला है, फरार हैं, फरार, फ्रॉडगिरी किए हैं, बहुत स्पष्ट मैं बोल रहा हूं। तो टोटल राशि जो प्राप्त हुआ है अनुभव राज को इस लेस करके एक लाख चौवन हजार, वो है आपका तैतीस लाख चौसठ हजार एक सौ रुपया, तैतीस लाख चौसठ हजार एक सौ रुपया टोटल। अब इसके बाद 2022 में प्राप्त तैतीस लाख चौसठ हजार एक सौ, तेईस में हमारे पास पैसा की बहुत दिक्कतें आया, ऑनलाइन में हमने रिक्वेस्ट किया, ऑनलाइन में रिक्वेस्ट किया बच्चों से कि सहयोग करें, और इन्होंने भी मेरे साथ जो चीजें सहयोग किया हम इनको भूलेंगे नहीं। बहुत माने उस समय की स्थिति था कि हमें जरूरत था और पैसा नहीं था, और इसको इनके बाद हमने बोला कि जीवन में दोबारा हम पैसा की सहयोग के लिए नहीं बोलेंगे। इन लोगों ने बच्चे ने भेजा, किसी ने दस रुपया, ग्यारह रुपया, सौ रुपया, दो सौ रुपया, और इनके कुछ शब्द मैंने देखा, इनके दो सौ रुपया मैं खा गया हूं आज सारे पैसा जोड़ करके। दो बार, एक बार में सत्रह हजार एक सौ, एक बार में सत्ताईस हजार नौ सौ, दो बार हमने रिक्वेस्ट किया था, यही राशि टोटल प्राप्त हुआ। जबकि हमें अपने जानने वाले बहुत लोग हजार हजार रुपया का भी कंट्रीब्यूशन उसमें किए थे। सो पैंतालीस हजार टोटल राशि प्राप्त हुआ था उसमें। अब तक सहयोग राशि प्राप्त चौंतीस लाख नौ हजार एक सौ, कुल जमा राशि अब तक अनुभव राज को प्राप्त यही हुआ। खर्च कितना था अब तक टोटल खर्च अंठावन लाख बयालीस हजार, सॉरी अंठावन लाख बयालीस हजार। अब तक सहयोग राशि प्राप्त चौंतीस लाख नौ हजार एक सौ। रेस्ट अमाउंट चौबीस हजार, चौबीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ रुपया किसने खर्च कर दिया? किसका पैसा ये? चौबीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ रुपया किसका पैसा है?
कोई बताए मुझे कि इस राशि के अलावा किसी ने राशि दिया है, और जिसने भी राशि दिया है अनुभव राज को, हमने उस समय भी ट्रांसपेरेंट व्यवस्था को बनाया था। एक एक पैसा जिनका जब जिस मद से आया है, सारे नाम वाइज लिस्ट वाइज, कौन दो हजार दे गए हैं, कौन पांच हजार दे गए हैं, कौन दस हजार दे गए हैं, जो भी दिए हैं सारे लोगों का डिटेल जिनके माध्यम से आया है उनका कागज पर्ची भी मैं रखा हूं, टोटल ए टू जेड व्यक्ति को, ए टू जेड व्यक्ति को कोई ऐसा नहीं कह सकते हैं किसने। ये देखिए आपको सारा का सारा राशि कब लिया गया, किनके माध्यम से लिया गया, कैसे पैसा आया, सारा टोटल डिटेल आपको यहां प्राप्त होगा। टोटल का टोटल सबका मोबाइल नंबर लिखा हुआ है, किनका पैसा है। कोई ऐसे आकर के आप नहीं उंगली उठा दीजिएगा अनुभव राज पर कि हम पैसा भेज दिए हैं, तो यहाँ पूछ देंगे कि तनी बता तो दीजिए आपका नाम क्या है, डिटेल और मोबाइल नंबर क्या लिखाए हैं, एक एक पैसा का डिटेल। तो हवा में मत रहिएगा। अब यहाँ देखते जाइए आप, टोटल टोटल राशि ये प्राप्त है हमारा सारा का सारा, कब किस तिथि में आया है, सब डेट वाइज। पाँच लाख चौंतीस हजार बताया था हिसाब में, सब डेट वाइज है, किस तिथि को डेली बनता था डिटेल, कितना पैसा आया है डेली का डेली। ये डेली देखिए, कैश पैसा सिविल ब्रांच से पाँच चार लाख संतावन हजार और मैकेनिकल से छियालीस हजार, डेट वाइज सारा चीज मेंशन है, कितना खर्च हुआ है टोटल मेंशन है, कहाँ खर्च हुआ है। सुप्रीम कोर्ट में ये टोटल केस में जितना अभी तक का एक्सपेंडिचर है, पेमेंट है, वो टोटल लिखा हुआ है। उसके बाद अभी तक सुप्रीम कोर्ट में किस तिथि में कितना खर्च है टोटल लिखा हुआ है। एक एक पैसा, एक एक चीज का हिसाब अपडेट होता है। अपना काम छोड़ करके मैं इस चीज को करता हूं, अभी तक मैंने अपनी ईमानदारी को नहीं खोया। तो नौजवान साथियों, आज हमारा ये बनाने का दो उद्देश्य था इस वीडियो को बताने का। संसाधन मेरे पास भी अब नहीं है। ये राशि देने वाली संस्था चौबीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ रुपया जो खर्च किया है वो NextExam8pm के द्वारा पे हुआ है। जो जिसके लिए बच्चे हमें पढ़ने के लिए पैसा देते हैं, मैं उन पढ़ाता हूं, वो राशि वो किसी स्टूडेंट की राशि नहीं है, मेरी सर्विस की राशि है, मेरी संस्थान का पैसा है। संस्थान ने पे किया। क्यों पे किया? कि हमारे उसी बच्चे की भविष्य की बात है जो इस संस्थान को चला रहे हैं। एक भी संस्थान डेली बैच टू बैच बनाएंगे, दुनिया करेंगे, प्रचार करेंगे, BTSC की विज्ञापन जब आ जाएगा तो एक से एक प्रचार आपके सामने होगा। आप जाकर उस संस्थान के कह दो कि अभी प्रशांत भूषण वकील को हायर करना है, आप उसकी पे कर दीजिए एक हियरिंग को कॉस्ट को, आपको समझ में आ जाएगा कितने सहयोग छात्र के लिए। लेकिन उफ तक के अनुभवराज कभी नहीं किया, इफ तक नहीं किया। भाई हम तो कर किसके लिए रहे हैं? जब विज्ञापन नहीं आएगा, बच्चे नहीं पढ़ेंगे, रोजगार के अवसर से नहीं होगा, तो किसको हम पढ़ाएंगे, क्यों पढ़ाएंगे, काहे को पढ़ाएंगे?
पैसा मैंने यहाँ से लेकर के लगाया, इस संस्थान से। अपने जो भी फाउंडर पार्टनर्स हैं संस्थान के, सारे लोग मेरे से नाराज हो, सारे लोग मेरे से तकलीफ में आ गए कि आप ये गलत कर रहे हैं। कल कोई किसी ने नहीं देखा, कोई कोई नहीं आपके साथ खड़ा होंगे। अब हमारी जो स्थिति है, एक रुपया मैं भी अब खर्च करने नहीं जा रहा हूं। जिस व्यवस्था में है उसी व्यवस्था में सक्षम है, हो पाया तो ठीक, नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं। प्रश्न ये है कि आखिर इतनी पैसे की बर्बाद करके क्या मैं इस लड़ाई को यहीं तक छोड़ दूं? मेरी जिंदगी तो तबाह हो गई पिछले तीन चार सालों में। किसी ने मुझे लौट कर देखने तक के नहीं आया कि क्या हुआ होगा, किसी ने सोचा तो नहीं होगा कि क्या हुआ होगा। तो स्पष्ट शब्दों में यदि आपको लगता है हमारी दिली इच्छा दो हैं, एक तो पांच लाख पचास हजार रुपया अभिनव श्रीवास्तव सर का बाकी है, फाइनल संभावना है हियरिंग का छह अगस्त का। मानवता के नाते ये उचित बनता है कि उनकी पेमेंट पे करके कहें कि सर फाइनल हियरिंग करा ले, तो मिनिमम साढ़े पाँच लाख रुपया तो लगना है मिनिमम। दूसरा, हम एक और प्रिकॉशन लेना चाह रहे हैं। प्रिकॉशन ये कि एक संविधान का सुलझा हुआ वकील भी आपके साथ हो। हम प्रशांत भूषण को भी केस में एंगेज करना चाह रहे हैं। जहां आपके जिसके खिलाफ आप लड़ रहे हैं, पंद्रह लाख बीस लाख रुपया पर हियरिंग के हिसाब से वकील उन्होंने हायर करके रखा है, तीन तीन चार चार वकील उस तरह के हैं, क्योंकि क्या टीम मिलकर के लड़ रहे हैं केस लोग। अब ऐसी स्थिति में हमें अपनी दलील को मजबूती से रखने के लिए लगभग लगभग बीस बाईस लाख रुपया आपकी छह तारीख को यदि मजबूती से रखना चाहते हैं, बात को अपने फेवर में रिजल्ट लेना चाहते हैं, तो आपको बीस बाईस लाख रुपया खर्च निश्चित रूप से आ जाएगा। नहीं लेना चाहते हैं कोई बात नहीं, जो सोर्स पे चल रहे थे हम श्रीवास्तव सबको पैरवी करके रिक्वेस्ट करके कहेंगे कि सर चल लीजिए, इतना तो डूब चुका है, हम आपका कर्जदार होंगे, हम पुनः एक रुपया मुझे सहयोग नहीं करिएगा, आप नहीं करिएगा सहयोग, मैं बोल दे रहा हूं। यदि आपको लगता है कि नहीं मजबूती से लड़ा जाए, क्योंकि जो परिणाम आएगा, निर्णय आएगा, हम यदि शहीद भी होंगे तो लड़ करके होंगे। हम कायर नहीं थे, हम कायर नहीं थे। और आज भी मैं दावे के साथ ठोक के बोल रहा हूं, उनकी क्या हिमाकत है, कोशिश हमारी बहुत अच्छी है, केस जीत करके वापस आऊंगा, केस हार करके वापस नहीं। और जितनी उनकी ताकत लगानी है लगा लें। दो अप्रैल 2022 से जितनी ताकत एड़ी चोटी लगाना था लगा लिए, अभी तक कुछ नहीं कर पाए, आगे भी कुछ नहीं कर पाएंगे। ठोक के चैलेंज देते, ठोक करके। लेकिन आप लोग का सहयोग। दूसरा, जो नए सेशन के बच्चे हैं, ये बड़ा विचित्र इनकी व्यवहार और स्वभाव लगा, ये मुझे कहना चाह रहा हूं। एक दही का सिक्का जो होता है ना, मलाई का सिक्का घर में, पुराने याद होगा या आप लोग जानते होंगे, वो ऊपर में टांगा जाता है।
बिल्लियों से रक्षा के लिए, और बिल्ली निगाह लगाए बैठा होता है कि सिक्का टूटेगा और मलाई खा लेंगे। तो सिक्का टूटेगा तो जरूर, मलाई आपके मुंह तक नहीं पहुंचेगा, ऐसी भी परिस्थितियां बन सकती है। मान लो एक परसेंट, एक परसेंट मान लो कि मेरे फेवर में रिजल्ट नहीं हुआ, तुम्हें क्या मिल जाएगा? कुछ नहीं। तो आपने तो कोई कोशिश नहीं किया। कोशिश वहां किया जहां तुम्हारे पैसे लेकर के लोग फरार भी हो गए और घूम भी रहे हैं कार में, और उन्हें आप अपने ग्रुपों में, व्हाट्सएपों में अपने चाबासी और तालियां दे रहे हैं। आप उम्मीद में बैठे हैं अनुभव राज के। अनुभव राज तो लड़ रहे किया, केस आ जाएगा, विज्ञापन आ जाएगा तो सबके लिए आ जाएगा ना, हम तो चुपचाप फॉर्म भर ही देंगे ना, अब परीक्षा देके पास हो जाएंगे तो नौकरी हो ही जाएगा ना। भ्रम में ना रहे, भ्रम में ना रहे। परिस्थितियां सब आपके अनुकूल हो ये कोई जरूरी नहीं है। ऊपर वाला भी बहुत ताकत रखता है। परिस्थितियां कहीं विपरीत हो गई ना तो आप देखते रह जाएंगे, मुंह एक नहीं आपकी चलेगी, और आपके सामने से तिरसठ सौ उनासी पद अलग हो जाएगा, रेस्ट पद अलग हो जाएगा, कुछ नहीं आपका हो पाएगा। तो बहुत चीजें हैं हमारी मन में नहीं है इच्छा, लेकिन अन्य लोग की तो मन में होगा। मान लो कि संविदा पर लोग हैं कि देखेंगे कि अब मार्क्स बेसिस भी बहाली नहीं हुई, नहीं हुई तो उतना पद का विज्ञापन अलग हो जाए। वो लोग तो यही चाहेंगे कि हमारे कंपटीशन कम हो, कंपटीशन तो खाली होगा, हमें ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगा, ऐसा तो वो लोग सोच रहे होंगे। मे बी वैसी स्थिति में क्या होगा, आपको क्या मिल जाएगा? कुछ नहीं, कुछ नहीं। पटना के राजीव नगर कुर्जी में, कंकड़बाग में, पोस्टल पार्क में बैठ करके और सिक्का टूटने की जो इंतजार कर रहे हैं ना, कुछ नहीं मिलेगा, बहुत परेशान हो जाएंगे। और जितने कोचिंग संस्थान वाले जो है ना, आपको जो ताली बजवा रहे हैं, ताली बजा रहे हैं आप, कि डमरू पर डुगडुगी पर नाच रहे हैं, नाचते रह जाएंगे। ये तकनीकी चीजें हैं जो मैं बता दे रहा हूं। दूसरी अब जो चीजें हैं मैं बता दे रहा हूं, एक हम ये सबके लिए और खास करके जो पुराने नौजवान साथी हैं, अपनी जुबान को याद करिएगा। कुम्हरार पार्क में आपने जो कमिटमेंट किया था कि अनुभव राज लड़ाई लड़ो, जरूरत लगेगा तो और पांच हजार खर्च करेंगे, जरूरत लगा तो हर परिस्थिति में खड़ा होंगे। मैं आपको पुनः याद दिला देना चाहता हूं कि आपके पास करो या मरो की स्थिति बनी हुई है। इतनी पैसा बर्बाद, समय बर्बाद होने के बाद एक परसेंट संभावना को मैं छोड़ना नहीं चाहता हूं। 99% मैं केस को जीत रहा हूं, पॉइंट वन परसेंट भी यदि हमसे चूक होती है व्यवस्था में और आप यदि खरा साथ हज नहीं होते हैं और नेगेटिव होता है, सिर्फ कसूरवार अनुभव राज नहीं होगा, आप सभी होंगे। आपसे हम अपील कर रहे हैं कि BTSC के सुप्रीम कोर्ट में 6 अगस्त 2024 की सुनवाई के लिए आपका सहयोग अपेक्षित है, आपका सहयोग अपेक्षित है। और निवेदनकर्ता में अनुभव राज हैं। पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट, ये हमारा मोबाइल नंबर जो व्हाट्सएप पर ही उपलब्ध है, आप इस पर भेज सकते हैं, व्हाट्सएप जरूर कर देंगे, जो कि हम अपने खाता में लिख सकें किन श्रीमान का पैसा मुझे प्राप्त हुआ है। और ये स्क्रीन सॉरी स्कैन करके आप वीडियो में भी स्कैन कर सकते हैं, यहाँ से स्कैन करके आप पेमेंट कर सकते हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। आजकल सब लोग स्कैनिंग करके पेमेंट करते हैं। सो, मैं वैधानिक चेतावनी दे देना चाह रहा हूं फ्रेशर बच्चों को, कोई भी बच्चे दस रुपया, सौ रुपया और दो सौ रुपया ये सब राशि मुझे नहीं भेजेंगे प्लीज। ना मैं खाता में भी लिखूंगा, भेजेंगे तो इसकी कोई वैल्यू भी नहीं दूंगा, मैं स्पष्ट बता दे रहा हूं, एकदम स्पष्ट बता दे रहा हूं। 500 से कम राशि यदि आप भेजेंगे, हम नहीं आपका लिखने जा रहे हैं, ना हम आपसे अपेक्षा भी कर रहे हैं, बहुत स्पष्ट मैं बता रहा हूं। 500 से कम की राशि यदि कोई भेज रहे हैं, फ्रेशर बच्चों की मैं बता रहा हूं, बहुत स्पष्ट कान खोल के सुन लेंगे। पुराने वाले बच्चे अपने हिसाब से, हमारे जो नौजवान साथी, संघर्षशील साथी हैं, वो खुद से डिसाइड करके भेज दें अपनी योग्यता अनुकूल जो सक्षम है। लेकिन पुराने वाले बच्चे योग्यता अनुकूल मतलब उनके लिए भी निर्धारित हैं, ऐसा नहीं है कि वो अपने से करेंगे। वन थाउजेंड से कम वो भी पे नहीं करेंगे, एक हजार रुपये राशि से, क्योंकि बीस बाईस लाख रुपए राशि पूरा होना बहुत डिफिकल्टीज है। दो हजार लोग यदि एक हजार रुपया करके देंगे तब बीस लाख रुपया पूरा होगा। ये बहुत चैलेंज है। दो रुपया किसी को देने से पहले दो सौ बार लोग सोचता है मैं इसको दो रुपया दे रहा हूं। तो प्लीज मैं बता देना चाह रहा हूं, और गिनती ना गिनाएंगे आकर के, भीड़ नहीं बढ़ाएंगे, एकदम बहुत स्पष्ट मैं बताता हूं। तो इन चीजों को जरूर ध्यान रखेंगे। ये मैं कट कर रहा हूं, जो फ्रेशर बच्चे हैं या स्पष्ट नहीं हो तो आपसे मांगने भी नहीं जाएंगे हम। अब नहीं है आप मत दीजिए, मेरी अपील को वापस कर दीजिएगा कि मैं सक्षम नहीं हूं, नहीं दे पाऊंगा। बहुत क्लियर कट है। टीका टूटेगा मलाई खाने का इंतजार में मिल जाए तो खा लीजिएगा, कोई जरूरी थोड़े है, एकदम नहीं पे करिएगा। नेक्स्ट, दूसरा, जो भी हमारे नौजवान साथी जहां से भी मुझे देख पा रहे हैं, ये वीडियो हमारे दोनों चैनल पर होगा, NextExam8pm पर भी, और इंजीनियर्स अनुभव जो आप देख रहे हैं ये चैनल पर भी हमारा ये होगा। तो दोनों जगह जो जहां देख रहे हैं निश्चित रूप से सहयोग करेंगे। नेक्स्ट, ये दो कोर्स, ये दो कोर्स में तीस तारीख तक, और ये सहयोग राशि, एक चीज पुनः मैं कह दे रहा हूं, ये सहयोग राशि तीस जुलाई दो हज़ार चौबीस से पहले तक ही देना है। यदि बजट आ पाएगा तब मैं इसके हिसाब से चीजों को अरेंज करूंगा, प्रशांत भूषण को हो, श्रीवास्तव सर को हो, और भी चीजें जो करना हो, माने केस जीतने के लिए जितनी एफर्ट लगाना हो सब पर हम तब काम करेंगे। तीस जुलाई के बाद हमें आप सहयोग राशि नहीं भेजेंगे, देने की कोई जरूरत भी नहीं है।
नेक्स्ट, हम फ्रेशर बच्चे की सुविधा के लिए एक चीजें हमने कर दिया कि आपको दो कोर्स अभी हमारा चल रहा है, एक RRB JE CBT 1 का और एक DLRS Amin में जो लोग ज्वाइन किए हैं वो हम ट्रेनिंग क्लास भी यहाँ बच्चों को दे रहे हैं और यहाँ भी क्लास पढ़ा रहे हैं। यदि दोनों में से कोई जो बेरोजगार हैं, Amin में नहीं है, वो ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, सॉरी ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। RRB JE की पर विज्ञापन आ चुका है, ग्यारह सौ उनचास रुपये की कोर्स है। जितनी भी राशि आज की तिथि से 30 तारीख तक जो भी राशि प्राप्त होगा वो पब्लिक में आकर के चीजों को बताऊंगा इतने बच्चों ने क्लास मेरा ज्वाइन किया, ये पूरा कंट्रीब्यूशन NextExam8pm की तरफ से होगा, पूरा का पूरा राशि, पूरा का पूरा राशि, बहुत क्लियर कट। और जो भी Amin साहब ट्रेनिंग कर रहे हैं उनकी यदि जरूरत है हमसे सहयोग के लिए, इस कोर्स के साथ आपको RRB JE की क्लास CBT 1 की फ्री किया हुआ है। आप यदि इंटरेस्टेड हैं ट्रेनिंग कोर्स को हमारे ज्वाइन करने के लिए, तो इसमें भी जितने भी बच्चे ज्वाइन करेंगे आज से और अभी से, जितनी भी राशि आए, 100 लड़के, 200 लड़के, 500 लड़के, 1000 लड़के, 2000 लड़के, जो भी राशि आएगा, टोटल राशि की कंट्रीब्यूशन हम इस केस के नाम पर 30 जुलाई तक जो भी पेमेंट आएगा हम दे देंगे। इसमें से मेरा कोई लोभ लालच नहीं होगा, किसी प्रकार की मोह माया नहीं। क्लियर? आप कहीं तो पढ़ेंगे, कहीं तो तैयारी करेंगे। आप मान लो कि RRB JE की तैयारी जो फ्रेशर बच्चे हो, कहीं जॉब में नहीं हो, आप प्रिपरेशन में हो, आप तो तैयारी कर ही रहे हो ना। हमारी इस कोशिश से, आपकी एक छोटी कंट्रीब्यूशन से एक बिहार में जो रेलवे में जाने के बाद भी लोग बिहार के लिए बेचैन हो रहे हैं, 8-9 हजार विज्ञापन के ऑप्शंस आपके पास आ जाए, इससे बड़ा और कुछ नहीं हो सकता। तो ये हमारी कोशिश है, आपको यदि लगे तो आप निश्चित करिएगा, नहीं तो कोई जरूरी नहीं। और ये भी दोबारा चीज फिर सुन लो, एक वैधानिक चेतावनी, किसी को यदि लगता हो कि अपनी कोर्स की प्रमोशन के लिए वीडियो किए हैं, कृपया मेरा कोर्स मत ज्वाइन करना प्लीज। मेरा एकदम रिक्वेस्ट है आप सभी से, यदि मन में ऐसी ख्याल आ जाए कि सर को कोर्स बेचना था, कोर्स नहीं बेच रहे थे तो इसी बहाने कोर्स बेचवा रहे हैं, क्षमा करिएगा, कोर्स मत ज्वाइन करिएगा। मन में ऐसी ख्याल आ जाए कोर्स नहीं ज्वाइन करना है, क्षमा कर दीजिएगा। हम लड़ाई अपना लड़ रहे हैं, लड़ेंगे, जितनी एफर्ट भगवान ने दिया ताकत हम करेंगे, हारेंगे यही होगा ना, टूटेंगे यही होगा ना। लेकिन कल आप भी याद रखिएगा, उनकी भी इतिहास लिखे जाएंगे जो तटस्थ थे, जो चुप थे, शांत थे, सामने में अपराध हो रहा था और आप चाहते तो व्यवस्था बदल सकते थे, आपकी भी इतिहास लिखी। चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद। सारी बातें आज हमने क्लियर कर लिया और मेरे मन बहुत हल्का हो गया, मन भारी था इन कारणों से कि आप तरह तरह की मन में सोच रहे थे चीजें, हम अपने तरफ से जो भी चीजें बताना था मैंने स्पष्ट और क्लियर कट मैंने बताया। इसमें किसी प्रकार का इफ और बट नहीं है, किसी प्रकार का। आपसे जो मैं बात कर रहा हूं कहीं कोई टेलीप्रॉम्प्टर, कहीं कोई लिखा हुआ पढ़ करके नहीं, ये सारी चीजें मैं खुद जिया हूं, मैं खुद किया हूं।
इसलिए कहीं कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं। बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों का बहुत बहुमूल्य समय हमने बर्बाद किया। आज आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आपका बहुत बहुमूल्य समय को मैंने ले लिया। लेकिन जितने भी डिप्लोमा होल्डर्स बिहार में देख रहे हैं, आपसे हमारा रिक्वेस्ट होगा, एक भी डिप्लोमा होल्डर्स छूटना नहीं चाहिए। और एक चलते चलते जो फरारी हैं एक लाख चौवन हजार, जितने लोग उसको जान रहे हैं उतना बार जरूर उस वीडियो को भेज देंगे कि आप ये देख लो। और अभी भी तुम्हारे पास वक्त है, पैसा या तो संस्था, क्योंकि संघ की पैसा है, संस्था की पैसा आप वापस कर दो। इतना दिन तुमने काम चलाया, चाहे जो भी किया, उससे कोई मतलब नहीं, पैसा वापस कर दो। नहीं करता है, बच्चे आप लोग जान रहे हैं, पैसा उनकी वसूली हो जाएगी, चिंता मत करिए, कोई दिक्कत नहीं। अभी तक उनकी सम्मान इज्जत को हमने रखा था। अब इसके रिगार्डिंग कोई क्वेश्चंस आपके मन में हैं तो चलते चलते हम लोग क्वेश्चन कर लें। और आपने आज तक की जो पिछले दो तीन सालों की घटनाक्रम था आप लोगों को ने रखा, सारी चीज़ों को बताया। जितने लोग अभी लाइव जुड़े हुए हैं हमसे कुछ पूछना चाह रहे हैं इस संबंध में आप जरूर बात करें। रोहित वेलकम. एनीवन कोई क्वेश्चंस करना चाह रहे हैं इस रिगार्डिंग? कल से हम लोग कंटिन्यू क्लास में अपनी विषय वस्तु पर बात करेंगे, इस पर कोई चर्चा नहीं। Dear students please any one questions. चलिए, thank you, thank you so much.